Hello everyone, welcome on my channel. इस वीडियो में हम 1001 से लेके 1050 तक के वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन करेंगे और ये जो है इस सीरीज का 21वां वीडियो है और इससे पहले मैंने 20 वीडियो डाले हैं जिसमें हमने 1000 वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को कवर किया है। और अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके सीरियल वाइज उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो बिना देर किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और 1001 नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं, साइंस ऑफ टाइम यानी कि समय का विज्ञान। तो इसे क्या कहते हैं हम? तो इसे होरोलॉजी कहते हैं और हिंदी में इसे होरा विज्ञान या समय विज्ञान हम कहते हैं। अगला हम देखते हैं साइंस ऑफ वेट यानी कि वजन का विज्ञान। तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे मेट्रोलॉजी कहते हैं और हिंदी में इसे माप विज्ञान हम कहते हैं। और आपने सुना होगा कि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग जो है हमारा वेट होता है और ये किस पे निर्भर करता है? तो ये ग्रेविटेशनल फोर्स पे निर्भर करता है। ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो वेरी करता है और उसी हिसाब से जो है हमारा वेट जो है अलग-अलग जगह पे अलग-अलग होता है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं science of writing and compiling a dictionary यानी कि शब्दकोश लिखने तथा संकलित करने का विज्ञान। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे लेक्सिकोग्राफी कहते हैं और हिंदी में इसे कोश विज्ञान या शब्दकोश विज्ञान कहा जाता है। अगला हम देखते हैं स्कॉर्नफुल एंड कंटेम्प्टुअस लैंग्वेज। इसका मतलब होता है तिरस्कार और उपेक्षा से भरी हुई भाषा। तो इसे क्या कहते हैं हम? तो इसे ऑप्रोब्रियस कहते हैं और हिंदी में इसे निंदात्मक या अपमानजनक भाषा कहते हैं। जैसा कि इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो औरत है इस बच्चे को अपमानजनक भाषा बोल रही है और खासकर हमें बच्चों के साथ ऐसे तिरस्कार और उपेक्षा से भरी हुई भाषा नहीं बोलनी चाहिए। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं sea with a group of many islands यानी कि कई द्वीपों के समूह वाला सागर। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे आर्चिपेलागो कहते हैं और हिंदी में इसे द्वीप समूह कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो सी है इसमें देखिए कितने सारे जो है छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं। तो ये क्या हो गया? आर्चिपेलागो हो गया। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सर्च फॉर समथिंग यानी कि किसी भी चीज की खोज करना या तलाश करना। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे क्वेस्ट कहते हैं और हिंदी में इसे खोज, तलाश या अन्वेषण कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो भाई साहब हैं किसी चीज की तलाश में बहुत ही ज्यादा दूर निकल चुके हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सर्च इन डार्क यानी कि अंधेरे में खोज करना। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे ग्रोप कहा जाता है या फंबल कहा जाता है और हिंदी में इसे टटोलना कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आप घर में हैं और क्या होता है, लाइट चली जाती है, तो हम क्या करते हैं, मोमबत्ती को टटोलते हैं, खोजते हैं। तो वही ग्रोप और फंबल है। और जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये सब भी अंधेरे में कुछ ढूंढ रहे हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं secret agreement for a fraudulent purpose यानी कि धोखेबाजी के उद्देश्य से गुप्त समझौता।
तो इसे क्या कहते हैं हम? तो इसे कोल्यूजन कहते हैं या कॉन्सिप्रेसी कहते हैं और हिंदी में इसे जालसाजी या कपट समझौता कहा जाता है। जनरली आपने जो है बॉलीवुड मूवीज में देखा होगा कि सीएम को मारने के लिए कॉन्सिप्रेसी किया जा रहा है या और किसी को मारने के लिए कॉन्सिप्रेसी किया जा रहा है। और ये जो मूवी है एक, ये होली कॉन्सिप्रेसी, ये एक बहुत ही अच्छी मूवी है, इसको आप देख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सेक्रेट प्लेस और प्लेस डिफिकल्ट टू एसेस, यानी कि गुप्त स्थान या स्थान जहाँ पे पहुंचना बहुत ही कठिन है। तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे रिसेस कहते हैं और हिंदी में इसे गुफा या एकांत स्थान कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो है एक रिसेस है, एक ऐसा जगह है, सेक्रेट जगह है जहाँ पे एसेस करना बहुत ही मुश्किल है, वहाँ पे पहुंचना बहुत ही मुश्किल है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सेक्रेट रिलीजियस मीटिंग, यानी कि गुप्त धार्मिक सभा। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे कॉन्वेंटिकल कहते हैं और हिंदी में इसे गुप्त धार्मिक सभा या गुप्त बैठक कहा जाता है। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो है एक गुप्त धार्मिक सभा हुआ है जिसमें बहुत सारे लोगों को क्रिश्चियनिटी को अपनाने के लिए कहा जा रहा है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सेंड रेज ऑफ लाइट और हीट, यानी कि प्रकाश की किरणों या ताप को भेजना। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे रेडिएट कहते हैं और हिंदी में इसे विकिरण करना या प्रकाशित करना हम कहते हैं। जैसे कि जो सन की लाइट है वो जो धरती पे आती है तो वो क्या होती है? रेडिएट होती है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं serious crime like murder, arson etcetera, यानी कि हत्या, अग्निकांड जैसा गंभीर अपराध। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे फेलोनी कहते हैं और हिंदी में इसे महापराध, महापाप या भयंकर अपराध कहा जाता है। जैसा कि देखिए इस पिक्चर में इस भाई साहब ने मर्डर किया है और ये जो है फेलोनी किया है और इसके लिए इसे उम्र कैद की सजा हुई है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सेट फ्री फ्रॉम बॉन्डेज, यानी कि किसी बंधन से किसी को मुक्त कर देना। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे लिबरेट कहते हैं और हिंदी में इसे स्वतंत्र करना या विमुक्त करना हम कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो पक्षियां थी पहले इस केज में जो है बंद थी, लेकिन अब इन्हें फ्री कर दिया गया है, यानी कि इन्हें लिबरेट कर दिया गया है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं setting apart for a special purpose, यानी कि किसी खास उद्देश्य के लिए अलग रखना। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे कॉन्सिक्रेशन कहते हैं और हिंदी में इसे पवित्रीकरण, प्रतिष्ठा या अभिषेक कहा जाता है। जैसा कि आपने सुना होगा बाई कॉन्सिक्रेटेड रुद्राक्ष माला, यानी कि ये ऐसा माला है रुद्राक्ष का जिसे प्रतिष्ठा किया गया है, जिसका अभिषेक किया गया है, पवित्रीकरण किया गया है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सेवर टेस्ट ऑफ कैरेक्टर और एंड्योरेंस, यानी कि चरित्र या सहन शक्ति की कठिन परीक्षा। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे ऑडियल कहते हैं और हिंदी में इसे अग्नि परीक्षा या कठिन परीक्षा कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देखिए, My ordeal in the Yerwada jail it was terrifying, यानी कि जब रणबीर कपूर संजय दत्त का बायोपिक बना रहे थे तो ये यरवदा जेल में कुछ दिन के लिए गए थे ताकि ये ऐसा फील कर सके कि संजय दत्त को कैसा फीलिंग आया था जब वो यरवदा जेल में बंद थे। तो उसके बाद रणबीर कपूर ने ये कहा कि भाई वो जो परीक्षा थी बहुत ही कठिन परीक्षा थी, मैं तो उसमें झेल गया। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं सेमलेसली इमॉर्टल, यानी कि निर्लज्जपूर्ण अनैतिक। तो इसे क्या कहते हैं हम? तो इसे प्रोफिलिगेट कहते हैं और हिंदी में इसे दुष्चरित्र, चरित्रहीन या लंपट कहा जाता है। जैसे कि विजय माल्या, ये क्या है? प्रोफिलिगेट है। ये जो है दुष्चरित्र है, चरित्रहीन भी है, लंपट भी है, पैसा लेके इंडिया से भाग गया है। और जो है प्रोफिलेट उसको भी कहते हैं जो पैसे को बिना सोचे समझे इधर उधर खर्च करता है, तो उसे भी हम प्रोफिलिगेट ही कहते हैं। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं सेमलेसली रूड, यानी कि निर्लजपूर्ण उद्दंड। तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे इम्प्यूडेंट कहते हैं और हिंदी में इसे निर्लज या ढीठ कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो बंदा है ये क्या है? बहुत ही रूड आदमी है, देखने से भी लग रहा है खड़ूस टाइप का। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं shape by hitting and hammering, यानी कि चोट मारकर तथा हथौड़े से पीट कर किसी आकृति को बनाना। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे फॉर्ज कहा जाता है और हिंदी में इसे ढालना या गढ़ना हम कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा लोहे को गर्म करके उस पे हथौड़े से पीट के उसे आकृति में चेंज किया जाता है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं short amusing story about some real person और इवेंट, यानी कि किसी भी वास्तविक व्यक्ति या घटना के बारे में रोचक लघु कथा। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे एनिकडॉट कहते हैं और हिंदी में इसे किस्सा या दंत कथा कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो बंदा है वो अपना एनिकडॉट बता रहा है कि जब ये जवान था तो इसने कुछ कांड किया होगा, उसके बारे में ये बता रहा है इन लोगों को। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं शॉर्ट जर्नी फॉर प्लेजर, यानी कि आनंद के लिए छोटी यात्रा करना। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे एक्सर्शन कहा जाता है और हिंदी में इसे सैर सपाटा या भ्रमण हम कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, जो चारों दोस्त हैं ये कहीं पे यात्रा करने गए हैं, ज़्यादा दूर नहीं गए हैं, बस अगल बगल के जो पहाड़ी वहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे गए हैं ताकि इनका जो है मन अच्छा हो सके। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं शॉर्ट पोएम और speech address to the spectators after the conclusion of a drama, यानी कि किसी नाटक के अंत में दर्शकों को संबोधित छोटी कविता या भाषण। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे इपीलॉग कहते हैं और हिंदी में इसे उपसंहार या भरत वाक्य हम कहते हैं। और जो बिल्कुल पहले बताया जाता है ड्रामा स्टार्ट होने से पहले, तो उसे प्रोलॉग कहते हैं। तो ये दोनों को ध्यान रखिएगा, प्रो मतलब पहले, इपीलॉग मतलब बाद में।
अगला हम देखते हैं short saying expressing a general truth, यानी कि समान सत्य को व्यक्त करने के लिए छोटी कहावत। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे मैक्सिम कहते हैं हम, प्रोवर्ब भी कहते हैं, डिक्टम कहते हैं, एडेज कहते हैं। तो इसका जो है ये चार मीनिंग है, चारों को ध्यान रखिएगा, कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। और हिंदी में जो है इसे हम कहावत कहते हैं। जैसा कि आपने कहावत सुना होगा, a bad workman quarrel with his tools, यानी नाच ना आए आंगन टेढ़ा, यानी काम नहीं आता है तो बहाने बनाना। तो इस तरह के मैक्सिम जो हैं बहुत सारे हैं, तो उसको आप ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं शॉर्ट सेइंग और poem which expresses an idea in a very clever and amusing way, यानी कि छोटी कहावत या कविता जो किसी विचार को बहुत ही चालाकीपूर्ण तथा रोचक ढंग से व्यक्त करता है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे इपीग्राम कहा जाता है और हिंदी में इसे हम चुटकुला या सुक्ति कहते हैं। जैसा कि आपने बहुत सारे चुटकुले सुने होंगे, तो वो क्या है? इपीग्राम है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं short summary of a book, speech etcetera, यानी कि किसी भी पुस्तक, भाषण आदि का छोटा सारांश, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे इपीटोम हम कहते हैं और हिंदी में इसे सारांश, संक्षेप या सार कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देखिए, ये जो है एक बुक का सारांश है। एक बहुत ही लंबी बुक है, लेकिन उसमें जो है संक्षेप में क्या कहा गया है उसको इसमें बताया जा रहा है। तो ये क्या है? इपीटोम है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं शोइंग लैक ऑफ जजमेंट, यानी कि विवेक की कमी दर्शाने वाला। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे इनजुडिशियस कहा जाता है और हिंदी में इसे अविवेकी या विवेकहीन हम कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो जज साहब हैं, इन्होंने कुछ विवेकहीन डिसीजन दिया है और ये खुद भी सोच में पड़े हुए हैं कि हाँ यार, जो मैंने डिसीजन दिया है वो गलत है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं शोइंग कंटेम्प्टुअस इंडिफरेंस, यानी कि तिरस्कारपूर्ण उदासीनता दिखाने वाला। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे सुपरसीलियस कहते हैं और हिंदी में इसे घमंडी, दबी या मगरूर कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो लड़की है, थोड़ा सा पैसे हो गए हैं इसके पास, तो ये काफ़ी ज़्यादा घमंडी हो गई है, जैसा आप देख ही पा रहे हैं पिक्चर में। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं showing deep sorrow of wrong doing, यानी कि गलत कार्य करने के लिए गहरा दुख प्रकट करने वाला, यानी कि पास्ट में आपने कुछ गलत किया है तो उसके लिए आपको काफी दुख हो रहा है अभी, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कॉन्ट्राइट कहते हैं और हिंदी में इसे पश्चातापी या प्रायश्चित करने वाला हम कहते हैं। जैसे कि देखिए इस पिक्चर में ये मैडम ने कुछ गलत किया था पास्ट में, तो उसके लिए काफी ये पछता रही हैं अभी और बोल रही हैं मुझे माफ कर दो। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं signal under martial law for people to remain indoors, यानी कि मार्शल लॉ के अंतर्गत लोगों के घर में रहने का संकेत। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कर्फ्यू हम कहते हैं और हिंदी में इसे कर्फ्यू ही कहा जाता है। और जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ पे कर्फ्यू लगा हुआ है और जनरली कोरोना काल में रात के आठ बजे से लेकर सुबह पाँच बजे तक कर्फ्यू लगा रहता था, ताकि लोग जो है रात में नाइट पार्टी ये सब ना करें, ताकि कोरोना ज़्यादा नहीं फैले। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं।
अगला हम देखते हैं signature on the back of a paper, cheque etcetera, यानी कि किसी भी कागजात, चेक आदि के पिछले पृष्ठ पर हस्ताक्षर, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे इंडोर्समेंट हम कहते हैं और हिंदी में इसे हस्ताक्षर या प्रमाणीकरण हम कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देखिए, यहाँ लिखा हुआ है ना इंडोर्स here, यानी कि यहाँ पे अपना सिग्नेचर कीजिए, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं simple fast spreading plant without flowers और leaves which can often cause disease, यानी कि सामान्य तेजी से बढ़ने वाला फूल या पत्ती रहित पौधा जो प्रायः बीमारी पैदा कर सकता है, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे फंगस कहते हैं और हिंदी में इसे कवक कहते हैं या फंगस भी कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये क्या है? एक मशरूम है, ये जहरीला मशरूम है। और मशरूम क्या होता है? ये एक तरह का फंगस ही है। जो मशरूम आप खाते हैं वो भी एक तरह का फंगस है, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं स्किलफुल एट हैंडलिंग थिंग्स, यानी कि चीजों को व्यवस्थित करने में कुशल, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे डेक्स्ट्रस कहा जाता है और हिंदी में इसे दक्ष या कुशल हम कहते हैं। जैसा कि ये जो बंदा है ये पेंटिंग में काफी डेक्स्ट्रस है, काफी कुशल है, बहुत अच्छी पेंटिंग ये करता है, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं skill and wisdom in managing public affairs, यानी कि लोक कार्यों के प्रबंधन करने की कला तथा ज्ञान, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे स्टेट्समैनशिप कहा जाता है और हिंदी में इसे राजकौशल हम कहते हैं। जैसे कि अब्राहम लिंकन जो अमेरिका के प्रेसिडेंट रहे थे, तो ये जो है काफी अच्छे स्टेट्समैन थे, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं skill in social and domestic art, यानी कि सामाजिक और घरेलू कला में निपुणता, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे अकॉम्प्लिशमेंट हम कहते हैं और हिंदी में इसे उपलब्धि, निपुणता या कुशलता कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो भाई साहब है वो काफी निपुण है किसी चीज में, इसको देखिए अवार्ड भी मिला है इसीलिए, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं skilled workman who practices a craft, यानी कि निपुण कारीगर जो किसी हस्तकला का काम करता है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे क्राफ्ट्समैन कहते हैं और हिंदी में इसे शिल्पी, शिल्पकार या दस्तकार हम कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देखिए, ये जो है क्राफ्ट्समैन है, ये देखिए लकड़ी पे कितनी अच्छी आकृति बना रहा है, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं sleeping room with many beds, यानी कि कई बिछावनों वाला सोने का कमरा, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे डॉर्मेट्री कहते हैं और हिंदी में इसे शयनशाला, शयनगृह या शयन कक्ष हम कहते हैं। जैसा कि जनरली आपने हॉस्टल्स में देखा होगा कि डॉर्मेट्री होता है, एक ही रूम में बहुत सारे बेड्स जो हैं वो लगे होते हैं सोने के लिए, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं स्लो इन अंडरस्टैंडिंग, यानी कि समझने में धीमा या सुस्त, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे ऑब्ट्यूस कहते हैं या डल कहते हैं और हिंदी में इसे भोथरा या कुंठित कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देखिए, ये जो बंदा है थोड़ा समझने में ये धीमा है, सुस्त है, तो ये क्या है? ऑब्ट्यूस है, डल है, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं small shop that sells fashionable clothes, cosmetics etcetera, यानी कि छोटी दुकान जो आकर्षक कपड़े, श्रृंगार के सामान आदि बेचता है, तो उसे क्या कहते हैं हम? तो उसे बॉटिक कहते हैं और हिंदी में इसे दुकान ही कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, यहाँ पे काफी फैशनेबल क्लॉथेज और श्रृंगार के आइटम जो है यहाँ पे बेचा जाता है। तो ये क्या है? बॉटिक है। तो इसे कनेक्ट करके ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं स्मैश टू पीसेज, यानी कि टुकड़ों में तोड़ देना। तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे सैटर कहा जाता है और हिंदी में इसे टुकड़े टुकड़े करना या चूर चूर करना हम कहते हैं। जनरली जब ग्लास जो है ऊपर से नीचे गिर जाता है तो क्या होता है? वो सैटर्ड हो जाता है, टुकड़े टुकड़े हो जाता है वो। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं so deep that the bottom can not be reached, यानी कि इतना गहरा कि उसके पेंदी तक नहीं पहुंचा जा सके, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे अनफैथोमेबल कहते हैं और हिंदी में इसे अथाह, अगाध या अति गहन कहा जाता है। जैसे कि गॉड्स लव इज अनफैथोमेबल, यानी कि भगवान का जो प्यार है वो बहुत ही ज्यादा गहरा होता है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं soldiers on big guns mounted on wheels, यानी कि तोप पर काम करने वाले सैनिक। तो उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें आर्टिलरी हम कहते हैं और हिंदी में इसे तोप चलाने वाले सैनिक या तोप खाना हम कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो है क्या है? आर्टिलरी है। अगला हम देखते हैं soldiers who fight on foot, यानी कि सैनिक जो पैदल लड़ते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? तो उसे इन्फेंट्री कहते हैं और हिंदी में इसे पैदल सेना कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो सैनिक हैं ये पैदल लड़ते हैं। अगला हम देखते हैं soldiers who fight on horse back, यानी कि ऐसे सैनिक जो घोड़े पर लड़ते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? तो उसे कैवलरी कहते हैं और हिंदी में इसे अश्वारोही सेना या घुड़सवार फौज हम कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो है कैवलरी है क्योंकि ये घोड़े पे बैठ के लड़ाई कर रहे हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं something capable of being done, यानी कि कोई चीज जिसे किया जा सके, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे फिजिबल कहते हैं और हिंदी में इसे व्यवहारिक या सुसंगत हम कहते हैं। अगला हम देखते हैं समथिंग हिडन और इम्पॉसिबल टू अंडरस्टैंड, यानी कि कोई चीज जो छिपी हुई है और उसे समझना असंभव है, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे मिस्ट्री कहते हैं और हिंदी में इसे रहस्य वेद या गुप्त सिद्धांत कहा जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो बंदा है वो किसी मिस्ट्री की खोज में है, किसी रहस्य की खोज में है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं something given by way of a gift for remembrance, यानी कि यादगार के लिए उपहार के रूप में दी गई कोई चीज, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे मोमेंटो कहा जाता है और हिंदी में इसे यादगारी या निशानी हम कहते हैं। जैसे कि देखिए इस पिक्चर में ये जो है मोमेंटो दिया गया है एक बंदे को, ताकि उसे ये याद रहे कि हम कभी वहां गए थे और वहां से मुझे ये गिफ्ट मिला था। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं समथिंग और somebody that foretells the coming of something और समबडी, यानी कि कोई चीज या कोई व्यक्ति जो किसी चीज या किसी व्यक्ति के आने की सूचना देता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे हार्बिंगर कहते हैं। और हिंदी में इसे अग्रदूत या पथ प्रदर्शक कहा जाता है। जैसे कि जब सुनामी आई थी, कब आई थी सुनामी? 26 नवंबर 2004 को आई थी आई थिंक। तो जब आई थी तो यहाँ पे जो जानवर थे उनको पहले ही ये पता चल गया था कि कुछ जो है आने वाला है, कुछ गड़बड़ चीज होने वाला है, और ये सारे जो जानवर थे वो पहाड़ों की ओर जो है वो भाग गए थे। लेकिन जो इंसान है इनके संकेत को समझ नहीं पाए और काफी ज्यादा जो है तबाही मची थी। तो इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं something serving as a protection against heat and cold, यानी कि गर्मी या ठंडक से बचाव के लिए काम करने वाली कोई चीज, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे शेल्टर हम कहते हैं और हिंदी में इसे पनाह या आश्रय कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देखिए, डेजर्ट में जो है ये एक शेल्टर बनाया हुआ है, ये दिन में जो है गर्मी से और रात में ठंड से जो है बचाता है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं समथिंग that happens unexpectedly, यानी कि कोई ऐसी चीज जो अचानक होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे एक्सीडेंट कहते हैं और हिंदी में इसे संयोग, इत्तिफाक या दुर्घटना कहा जाता है। जैसा कि मानिए कि आप जो है चल के कहीं जा रहे हैं और आपके पैर के नीचे जो है केले का छिलका आ गया, तो आप क्या होगा, अचानक गिर जाएंगे, तो वो क्या हुआ आपके लिए, एक्सीडेंट हुआ। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। और गाड़ियों का एक्सीडेंट, मोटरसाइकिल का एक्सीडेंट, ये तो आपने सुना ही होगा। अगला हम देखते हैं समथिंग that is believable, यानी कोई ऐसी चीज जो विश्वास करने योग्य हो, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्रेडिबल कहते हैं। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो लड़की है इस लड़की पे काफी ज्यादा भरोसा करती है, इसके लिए जो है ये लड़की विश्वसनीय है, तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं something that is similar to another things, यानी कि कोई चीज जो दूसरी चीज के सदृश या समान है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे एनालॉग हम कहते हैं और हिंदी में इसे अनुरूप या सदृश रूप कहते हैं। आप जो है रीजनिंग अगर बनाते होंगे तो उसमें एनालॉगी एक चैप्टर है, ठीक, उसमें क्या होता है कि जैसे देखिए ये सॉक्स टू, ये क्या है, लेग्स है, सॉक्स लेग में पहना जाता है, तो उसी तरह ये जो ग्लव्स है वो कहाँ पहना जाएगा, तो हैंड्स में पहना जाएगा। तो ये क्या है, अनुरूप है, तो इसे ही जो है हम एनालॉगी कहते हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने 50 वन वर्ड substitution किए एंड I hope कि आपको समझ में आ गए होंगे और आपको याद भी हो गए होंगे। तो ये सीरीज जो है वो कंटिन्यू रहेगी जब तक जो ये बुक है mirror of one word substitution जो डॉक्टर ASHOK KUMAR SINGH के द्वारा लिखा गया है उसको हम खत्म नहीं कर लेते हैं। और जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि जब ये जो बुक खत्म हो जाएगा तो सभी वीडियोस को मैं कंबाइन कर दूंगा और उसमें आपको PDF भी प्रोवाइड करा दूंगा। और PDF जो है वो बहुत ही लाजवाब होने वाला है, आपको एग्जाम के समय रिवीजन करने में काफी आसानी होगी। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए और आपको वीडियो पसंद आता है तो please like share and subscribe to my channel. Thank you.